Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारा Induction chulha होता है जिसमें हम खाना वगैरह बनाते हैं, उसको कितने Ampere की सॉकेट लगानी चाहिए। दोस्तों, हमारे पास एक छः Ampere की सॉकेट होती है और सोलह Ampere की, तो इन दोनों में से हमें कौन सी सॉकेट इसके अक्रॉस यूज़ करनी चाहिए, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, मेरे को एक कमेंट भी आया था जिसमें पूछा गया था कि इक्कीस सौ वाट के Induction चूल्हे पे हम छः Ampere की सॉकेट लगा सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये निकाल के देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो हमारा Induction chulha है वो कितने वाट का है। तो यहाँ पर हम इक्कीस सौ वाट के Induction चूल्हे की बात करेंगे। अब दोस्तों, सबसे पहले हमें Induction चूल्हे की इनपुट पावर पता होनी चाहिए, तो वो हमारे पास है इक्कीस सौ वाट, क्योंकि जो हमारे पास Induction chulha है उसकी कैपेसिटी इक्कीस सौ वाट है और जो वाट है वो पावर का ही यूनिट है। तो जो यहाँ पर इनपुट पावर आ जाती है इक्कीस सौ वाट, ठीक है। अब हमें करंट निकालना है, Induction chulha कितना मैक्सिमम ले सकता है, क्योंकि जो भी हमारी सॉकेट है उसकी जो रेटिंग है वो करंट पे ही डिपेंड करती है। तो हम पहले करंट की कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा टोटल लोड है Induction चूल्हे का वो आपको पता है इक्कीस सौ वाट है। अब हम सिंपल से फॉर्मूले का यूज करेंगे, power equal to voltage into current into power factor, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर जो पावर है वो आपको पता है इक्कीस सौ वाट है और जो वोल्टेज हम घरों में सिंगल फेज ही यूज करते हैं वो है दो सौ बीस वोल्ट, और जो पावर फैक्टर हम यूज करेंगे वो पॉइंट नाइन मान के चलेंगे, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हम इस फॉर्मूले को थोड़ा रीअरेंज करेंगे तो हमारे पास करंट आएगा equal to power divided by voltage into power factor. अब हम इस फॉर्मूले में सभी की सभी वैल्यूज को डालते हैं तो आता है करंट इक्वल टू इक्कीस सौ डिवाइडेड बाय दो सौ बीस इंटू पॉइंट नाइन, ठीक है। अब यहाँ पर इक्कीस सौ है जो वो पावर है और जो वोल्टेज है वो दो सौ बीस है और जो पॉइंट नाइन है वो पावर फैक्टर है। अब हम इस फिगर को कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास करंट आ जाता है दस पॉइंट छः जीरो Ampere, ठीक है। तो इसका मतलब जो हमारा Induction chulha है वो करंट लेता है दस पॉइंट छः जीरो Ampere, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हमने करंट तो निकाल लिया जो हमारा Induction chulha लेता है। अब हम इसमें एक्स्ट्रा पच्चीस परसेंट सेफ्टी फैक्टर वाला करंट ऐड करेंगे, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल डिवाइस हो उसमें हमें एक्स्ट्रा सेफ्टी वाला करंट जरूर ऐड करना चाहिए। तो सिंपल हम पच्चीस परसेंट ऑफ दस पॉइंट छः जीरो निकालेंगे। तो उसे निकालने के लिए दस पॉइंट छः जीरो को हम गुना करेंगे पॉइंट टू फाइव से। तो जब हम इसे गुना करेंगे तो हमारे पास सेफ्टी फैक्टर वाला करंट आ जाता है दो पॉइंट छः पाँच Ampere, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर टोटल करंट आ जाएगा दस पॉइंट छः जीरो जमा दो पॉइंट छः पाँच। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे हमारे पास करंट आ जाता है तेरह पॉइंट दो पाँच Ampere, ठीक है दोस्तों। इसका मतलब जो हमारा Induction chulha है वो टोटल 13.25 Ampere करंट लेता है। ठीक है, अब दोस्तों हमें सॉकेट की सिलेक्शन करनी है। तो सबसे पहले हमें induction chulha जो करंट ले रहा है वो पता चल चुका है, वो 13 Ampere है। अब जो हमारे पास सॉकेट है, एक तो 6 Ampere की होती है और एक 16 Ampere की होती है। अब अगर आप ध्यान दो तो जो 6 Ampere की सॉकेट है वो 13 Ampere तक लोड नहीं ले सकती, तो इस केस में क्या होगा, वो जल जाएगी। ठीक है, तो हम 6 Ampere की सॉकेट नहीं यूज कर सकते, बट जो 16 Ampere की सॉकेट है वो इजीली 13 Ampere तक लोड कैरी कर सकती है और वो हीट भी नहीं होगी। तो हम अपने induction चूल्हे के लिए 16 Ampere की सॉकेट का यूज करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ से हमें क्लियर हो गया कि हमें 2100 वाट के induction चूल्हे के लिए 16 Ampere की सॉकेट का यूज करना है और इसे कैसे निकाला जाता है वो भी आप स्टेप बाय स्टेप समझ चुके हो। दोस्तों इस प्रकार से आप किसी भी रेटिंग के induction चूल्हे के लिए निकाल सकते हो कि उसके क्रॉस आपको कितने Ampere की सॉकेट लगानी है। दोस्तों वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.